हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अनुपम और हाजिर हो गई हूं आप सबके लिए एक नई यूनिक रेसिपी लेकर। फ्रेंड्स, ये इतनी टेस्टी बनती है कि कुछ कहे बता नहीं सकते आपको। और ये ये ऑयल फ्री है, बिल्कुल बिना ऑयल के ये बना बन जाती है। और सिर्फ आलू से ये आलू का ये नाश्ता, गजब का नाश्ता हम आपके लिए लेके आए हैं। जैसे कुछ लोगों को ऑयल खाना बिल्कुल पसंद नहीं होता, ऑयली फूड नहीं पसंद होता है, तो उसके लिए है। चलो बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ले लिया है दो बॉयल आलू। ये हमने बड़े आलू थे तो बीच से कट करके हमने बॉयल किया है। और उसके बाद हम कद्दूकस ले लेंगे और ये आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। और इस तरीके से कद्दूकस करेंगे कि इसमें कोई भी लम्स ना रह जाए, कोई गांठें गुलठी बिल्कुल भी ना रह जाए। इस तरीके से हम इन्हें कद्दूकस करेंगे। या आप मैसर से मैश भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें हो सकता है गुलठियाँ रह जाएं। क्योंकि ये बहुत ही गजब का नाश्ता लेके आए हैं। ये नाश्ता अभी यूट्यूब पर बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही गजब का नाश्ता बनता है। और सबसे खासियत है कि बिना ऑयल के ये बनता है, इसमें ऑयल की कोई ज़रूरत नहीं होती। इसे हम पानी में उबालने वाले हैं। तो देखिएगा, अगर आपको ऑयल फ्री खाना पसंद है तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। और चलिए देखिए, हमने कद्दूकस कर लिया है दोनों आलू, दो आलू क्या दो आलू को हमने चार टुकड़ों में कर लिया था, जिससे कि जल्दी उबल जाए। और सिर्फ अस्सी परसेंट ही हमने उन्हें बॉयल किया था। और ये हम ले लेंगे, जितने आलू हैं उतने ही बराबर की क्वांटिटी में हम कॉर्नफ्लोर लेंगे। यानी कि अगर हम आधा किलो या ढाई सौ ग्राम जितने भी आलू हम लेंगे, उतनी ही बराबर क्वांटिटी में हमें कॉर्नफ्लोर लेना है। आप इस चीज़ का बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिएगा। और हमें इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। हम इस तरीके से इसको इसका हम इस तरीके से डो लगाएंगे कि हमें पानी नहीं यूज़ करना है, मसल मसल के ही हमें इसे तैयार करना है। देखिए, हमने इतनी देर तक इसे मसल के तैयार किया है कि ये देखिए बिल्कुल आ, जैसे हम रोटी और पूरी का डो लगाते हैं उस तरीके से ये आटा हमारा बनके तैयार हो चुका है। ये आलू का हमारा नाश्ता। अब हम इसके शेप्स बनाएंगे। देखिए, इससे हम ले लेंगे एक छोटा सा, इसके हम छोटे छोटे पेड़े बनाएंगे। और इसको देखिए, एक हम गजब का इसमें एक डिज़ाइन देने वाले हैं। तो वो आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। इसके लिए हम ले लेंगे एक छोटी सी बोतल, जो आप बड़ी भी ले सकते हैं, क्योंकि जो उसके मुंह का साइज़ होता है वो तो छोटा ही होता है। इस तरीके से हम उस पर बीच में इस तरीके से डिज़ाइन बना देंगे तो बहुत ही देखने में अट्रैक्टिव लगता है ये नाश्ता। ये देखिए, इस तरीके का हम बना देंगे और उसको इस तरीके से साइड से दबा के उस हम डिज़ाइन को उभार देंगे इस तरीके से। और देखिए, हम सारे इस पेड़े इस तरीके से बनाएंगे और बोतल से डिज़ाइन लगाएंगे और फटाफट से, और बड़ी जल्दी बनके तैयार होता है। सिर्फ पाँच मिनट, पाँच से छः मिनट ही लगते हैं अगर हम पहले से प्रिपरेशन कर लें। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना परफेक्ट एकदम बनके तैयार हो रहा है। अब हम ये हमने पहले से ही पानी बॉयल होने के लिए रख दिया था, तो पानी अभी बॉयल नहीं हुआ है, उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। जिस नमक इसलिए पहले से डाल देंगे बॉयल होने में, जिससे इसमें अच्छे से नमक हो जाए, आ जाए इसमें। ये देखिए हम इस तरह सारा बॉयल कर लेंगे। सारे जितने भी हमने आलू का जो पेड़े बना के रखे हैं वो सारे हम इसमें डाल देंगे और सिर्फ पाँच मिनट तक इसे हम बॉयल करेंगे। तेज़ आंच पे हम सिर्फ पाँच मिनट तक बॉयल करेंगे। इसमें कुछ भी नहीं करना है, ज़्यादा हमें चलाना भी नहीं है। ये खुद ही बस एक बार हम इसको इसमें चम्मच लगाएंगे और ये बॉयल, ये सब ऊपर आ जाएंगे, पानी पे, पानी के ऊपर आ जाएंगे तो समझ जाना कि हाँ ये बॉयल हो चुके हैं। ये देखिए अब हम एक बार इसको इस तरीके से चला देंगे और ये बस ये, ये देखिए सब बॉयल होके ऊपर आ गए हैं, यानी कि हमारे पक चुके हैं। अब हम इनको, ये पानी हमने लिया है, पानी में हमने डाल दिया है बर्फ़। आप सोच रहे होंगे बर्फ़ का क्या यूज है, तो अभी आप देखिएगा कि बर्फ़ में हम ये क्या करने वाले हैं। अब हम ये सारे जो पेड़े हैं हमारे आलू के, वो हम सारे निकाल लेंगे और निकालने के बाद जो पानी हम पानी में हमने बर्फ़ डाल के रखा था वो उसमें हम ये सारे पेड़े डाल देंगे। आप बर्फ़ में डा बर्फ़ वाले पानी में डाल दें या फ्रीज़र में बोतल जो लगाते हैं उस बोतल के पानी बोतल का पानी ये यूज़ कर लीजिएगा। तो यानी कि हमें उससे तुरंत ही हमें ठंडे पानी में डालना है और पाँच से छः मिनट तक इसे हमें पड़े रहना देना है, जिससे कि जो भी ये सॉफ्टनेस होती है वो उसकी ख़त्म हो जाती है, जो इसकी कुकिंग प्रोसेसिंग होती है वो ख़त्म हो जाती है और ये हमारा नाश्ता जो है बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। देखिए कलर चेंज हो गया है ना, ये देखिए ये हमने पेड़े बनाए वाइट थे और इसका ट्रांसपेरेंट कलर हो गया है, थोड़ा सा येलो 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 लग रहे हैं ना। और सिर्फ एक चम्मच हमने, आप ऐसे भी खा सकते हैं, एक चम्मच हमने ऑयल लिया है, उसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ज़ीरा और थोड़ी सी हम डालेंगे राई। और इसमें कोई भी मसाला इसमें यूज़ नहीं करना है, कुछ भी यूज़ नहीं करना है। आप इसमें अगर आपको पसंद हो तो प्याज डाल सकते हैं और गाजर, जो भी सब्जियां आपके पास अवेलेबल हों वो सब डाल सकते हैं। मैं बिना बिना सब्जी के इसलिए बनाया कि कभी-कभी सब्जियां हमारे घर पे नहीं होती हैं। इसमें हमने थोड़ा सा चिली सॉस यूज़ किया है और थोड़ा सा हमने डाला है इसमें सोया सॉस और थोड़ा सा सिरका और ज़रा सा एकदम नमक यूज़ करेंगे, दो चुटकी का, क्योंकि हमारे हर सॉस में नमक होता है। ये थोड़ी सी हमने डाल दी शेजवान चटनी। बस इसको हल्के से हम मिक्स करेंगे। अगर आप प्याज खाते हैं, इसमें प्याज और लहसुन डालेंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी हो सकता है लगे। और बस ये देखिए इस तरीके से कर लिया है। हमने कोई भी मसाला यूज़ नहीं किया है, एकदम से हम इसे बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या शाम के साथ शाम को चाय के साथ हम इसे खा सकते हैं। बहुत ही गजब का नाश्ता ये बनके तैयार होता है, बहुत ही टेस्टी। और सबसे अच्छी बात है तो इसमें कोई भी मेहनत नहीं लगती है, कुछ भी इसमें हमें नहीं ज़रूरत है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके का कलर बनके तैयार हो और सारे हमारे अच्छे से भुन गए हैं। सारे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सारा हमारा बनके तैयार हो गया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमारा हौसला बढ़ जाता है दस गुना ज़्यादा। तो हम आपको फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ। तो अपना प्यार और आशीर्वाद इसी तरह बनाए रखिएगा। और देखिए कितना अच्छा कलर है, तो एक बार ट्राई ज़रूर करिए और अपने प्यारे प्यारे कमेंट से बताइएगा कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Bye, take care, thanks for watching, love you.